दोस्तों नमस्कार, मैं हूं vinita yadav और आप देख रहे हैं News Nasha, आदत हर खबर की। बड़ी बात यह है और खबर यहाँ ये है कि जिस तरह से पिछले कुछ दिनों से मोदी जी घिरे हुए थे कनाडा और अमेरिका के बीच में, घिरे क्या हुए थे, सीधे सीधे फंस चुके थे। उनकी डिप्लोमेटिक कूटनीति जिसे कहते हैं वो पूरी तरह से धराशायी हो गई थी। कहीं एक तरफ कनाडा से उनको बार बार अलग अलग तरह की स्टेटमेंट सुननी पड़ रही थी, वहीं पर अमेरिका ने भी हमारे देश के एक ऑफिसर के नाम पर वांटेड लगा दिया। अब यहाँ पर जिस तरह से वो इस कूटनीति में फेल हुए और फंस गए और उसके असर देखने को मिल रहे हैं, कनाडा और अमेरिका दोनों आंख दिखा रहे हैं। वहीं पर अब उन्होंने इसका रास्ता निकाला शायद, और उसमें रूस और चाइना, इन दोनों की तरफ से आपने देखा होगा कि कैसे पिछले कुछ घंटों से टीवी चैनल पर लगातार एक खबर चल रही है कि चीन जो है वो भारत के साथ एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पर अब बात करने को तैयार है, शांति समझौता हो रहा है। इसी पर कल रात को भी हमने चर्चा की थी और हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार संतोष भारती जी जुड़े हुए थे। उनके साथ चर्चा करके हमने आपको ये बताया था कि चीन यहाँ पर आखिरकार जो कर रहा है भारत के साथ वो है क्या। पूरे दिन से ये खबर आप देख रहे हैं टीवी चैनल्स पर। अब आपको पता होना चाहिए कि ये सच्चाई क्या है। वहीं पर दूसरी तरफ ब्रिक्स में पहुंचे हैं नरेंद्र मोदी। रूस में जब वो मिल रहे हैं पुतिन से गले, तो वाकई में उसे गले मिलना कहेंगे या कुछ और? क्योंकि भूलना नहीं चाहिए, कुछ दिन पहले अजीत डोभाल, भारत के एनएसए चीफ, वहां पर सफाई देने कैसे पहुंचे थे सिर्फ इस बात पर कि यूक्रेन में कैसे मोदी जी ने गले लगाया था। अब यहाँ पर गले मिलकर उसे बैलेंस कर रहे हैं, और क्या वाकई में मोदी जी का गले मिलना ही काफी है या अंदर की और भी बातें हैं? क्योंकि जो बात आप तस्वीर के तौर पर टीवी में देखते हैं क्या वही सब कुछ है या फिर उसके अंदर बहुत कुछ पक रहा है? इसे समझने के लिए हमारे साथ आप सुनिएगा बात वरिष्ठ पत्रकार संतोष भारती जी के साथ। सर, ये गले मिलना डिप्लोमेटिक वे में कितना इंपॉर्टेंट है सर?
नमस्कार जी।
ये गले मिलने से काम चल जाता है क्या?
ये गले मिल रहे हैं किसके लिए? दुनिया के लिए मिल रहे हैं या अपने देशवासियों को बताने के लिए गले मिल रहे हैं? मेरा कहना है कि जितनी भी चीजें होती हैं, अभी आपने एक महत्वपूर्ण बात चलते-चलते कह दी कि किस चीज के लिए मतलब ये इसके पीछे क्या है सच्चाई। वो तो सच्चाई कुछ और है, ये कुछ और है। मैं आपको थोड़ा और इन्फॉर्मेशन दे दूं जो आपके पास है, आपने जरूर प्रोग्राम किया होगा इसके ऊपर। सिर्फ इतना ही नहीं है, इतना हुआ ये है कि अमेरिका, देखिए, कनाडा, अमेरिका, फ्रांस, इंग्लैंड और जर्मनी, इन 5 देशों में एक समझौता है आपस में सूचनाओं के आदान प्रदान का और इंटेलिजेंस की सूचनाओं के आदान प्रदान का। और जो एक देश कहता है वही बाकी चारों देश मानते हैं। ये पांचों देश एक भाषा में बोलते हैं और इनके भीतर कोई इसमें दुराव नहीं है और वो हर चीज सोच समझ के बोलते हैं। कनाडा ने जो हिंदुस्तान को लेकर के पिछले दिनों बहुत सख्त रुख अपनाया, उसके पहले अमेरिका एक रुख अपना चुका है जो हमारे देश में कम जानकारी है। अजीत डोभाल नाम के सज्जन के ऊपर अमेरिका की अदालत ने सम्मन जारी किया है और सम्मन जारी किया है कि ये इस हत्याओं के अपराध में इनके बारे में इनको जानकारी है, और जिसमें प्रधानमंत्री Modi का एक बयान कि घर में घुसकर मारेंगे, ये बयान अमेरिकी कोर्ट में सबूत के तौर पे रखा गया, जिसके आधार पर उनका प्रधानमंत्री को तो हम सम्मन नहीं कर सकते, लेकिन अजीत डोभाल जो नंबर 2 हैं, जो हर चीज में सामने आते हैं, उनके खिलाफ उन्होंने सम्मन कर दिया। आज की तारीख ये है कि अजीत डोभाल अगर ये सम्मन खत्म नहीं हुआ और भारत सरकार के कहने से ये सम्मन खत्म नहीं होगा, क्योंकि अमेरिकी सरकार का वकील भी कोर्ट में हाजिर था, लेकिन कोर्ट ने उस अमेरिकी वकील की कोई दलील नहीं सुनी और उसने सम्मन जारी कर दी अजीत डोभाल के खिलाफ। यहाँ सबसे बड़ा सवाल यह है कि भारत सरकार की सारी कूटनीति अमेरिका में फेल हो गई और आज अगर ये सम्मन वापस नहीं हुआ और लुकआउट नोटिस कहीं कोर्ट ने जारी करने का आदेश दे दिया, तो अजीत डोभाल जी हिंदुस्तान से निकल के कहीं जा नहीं सकते। जहां भी जाएंगे इंटरपोल उनको पकड़ लेगी। ये आज की तारीख है जब हम और आप बात कर रहे हैं, ये सिचुएशन है। तो भारत सरकार की साख इन चारों देशों, पांचों देशों में, Canada, America, Germany, France, England, ये चारों एक तरह की, मैंने आपसे निवेदन किया कि एक तरह की बात कहते हैं, क्योंकि इनकी सूचनाएं आपस में बिल्कुल एक होती है और ये तय करके उस बात को करते हैं। जो बाइडेन सारी कोशिश कर पाए, लेकिन उन्होंने शायद इसको भी एक हथियार बनाया भारत को अपने कंट्रोल में करने का, इस कोर्ट के ऑर्डर को, अमेरिकी कोर्ट के ऑर्डर को। और आप ये जानती हैं कि अमेरिका का कोर्ट और हिंदुस्तान का कोर्ट दो अलग अलग तरह से चलते हैं। वहाँ का न्याय विभाग भी दो अलग अलग तरह से चलता है। हमारे यहाँ का जिस तरह राजनीतिक दबाव से फैसले होते हैं, वहाँ नहीं होते हैं। हमारे यहाँ हमारे चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ साहब अभी एक 7-8 दिन 10 दिनों में रिटायर होने वाले हैं, लेकिन इन्होंने जितने ब्लंडर किए हैं, वो ब्लंडर अगर अमेरिका होता तो उनकी धज्जियां उड़ जाती। लेकिन उन्होंने जिस तरीके से पूरी न्याय व्यवस्था को चोट पहुंचाई है, साख गिराई है, अपने यहाँ भी छोटे छोटे लोग खुलेआम कहना शुरू कर चुके हैं कि चंद्रचूड़ साहब ने भारतीय न्याय व्यवस्था को चोट पहुंचाई है। उनका भाषण देना पब्लिक में एक है, उनके फैसले बिल्कुल दूसरे हैं। और ये फैसला तो जो सुनने पर हिंदुस्तान में हर आदमी कांप गया कि जब मैं नहीं समझ पा रहा था राम मंदिर को लेकर के, तो मैं देवी के सामने बैठ गया।
भगवान के सामने बैठ गया कि मैं क्या करूं। तो उन्होंने मुझे ये आदेश दिया कि तुम आस्था के ऊपर फैसला दो। ये कोई चीफ जस्टिस कह सकता है? शर्मिंदा कर दिया हमारे मुख्य न्यायाधीश ने सारे देश के न्यायप्रिय लोगों को, जो न्याय में विश्वास करते हैं, न्याय को देवी मानते हैं और न्याय को देवी नाता देवी वरदान मानते हैं, उनको शर्मिंदा कर दिया। तो मेरा सिर्फ ये कहना है कि प्रधानमंत्री जी की का जो महिमा मंडन है, प्रधानमंत्री की साख चूंकि विदेश में इन पांचों देशों में गिरी है और एक नया इन पांचों देशों के बारे में हमारी भारत सरकार और आपके और हमारे जो मित्र हैं, जो टीवी चैनल हैं, उन लोगों ने कहना शुरू किया है कि ये विदेश का षड्यंत्र है भारत के खिलाफ। किन विदेश का षड्यंत्र है? वही पांचों देश जिसके प्रधानमंत्री या जिनकी सरकारें बिना मोदी जी के काम नहीं करती। मोदी जी विश्वगुरु है, बिना मोदी जी के काम नहीं करती हैं, और उन्हीं मोदी जी के साथ खड़ी सरकारों को, जैसे आज अभी रूस में भी आया कि पुतिन, आज टेलीविजन चैनल क्या कह रहे हैं कि मोदी जी ने सवेरे से कि मोदी जी ने ब्रिक्स का एजेंडा सेट कर दिया। क्या सेट कर दिया? उन्होंने ये कहा कि युद्ध से कुछ नहीं होगा, शांति से होगा। कितनी बड़ी बात उन्होंने कही जो ना आज तक ईसा मसीह ने कही, ना गांधी ने कही, ना बुद्ध ने कही, किसी सरकार ने नहीं की, सिर्फ मोदी जी ने कहा युद्ध से कुछ नहीं होगा, शांति से होगा। तो हमारे देश का ये एजेंडा है। हम सारी दुनिया के चैनल देख रहे थे आज इसी ध्यान के ऊपर, किसी ने इसका नोटिस नहीं लिया। हमारे यहाँ क्या चल रहा था कि मोदी जी ने ब्रिक्स का एजेंडा सेट कर दिया, वर्ड, ये लाइन है हर चैनल की, एजेंडा सेट कर दिया, नंबर 1।
जी
और दूसरा ये कि जब मोदी जी ने कहा तो पुतिन की जो बॉडी लैंग्वेज है वो बदल गई। पुतिन को लगा, उन्होंने ठंडी सांस ली कि वाह मोदी जी ने क्या बात। आप ये किसको आप बता रहे हैं? हमारे देश के बहुत सारे लोग ऐसे, दुर्भाग्य से उनमें सारे नहीं हैं, जो विदेश के चैनल भी देखते हैं और विदेशी चैनलों को देख करके वो अपनी ये जानकारी रखते हैं कि वहाँ क्या हो रहा है। हमारे यहाँ के चैनल जिस तरीके से बात करते हैं, जिस तरीके से देश के लोगों को समझाने की कोशिश होती है कि मोदी जी अगर नहीं चाहेंगे तो विश्व युद्ध, ये जो युद्ध हो रहा है ये रुकेगा नहीं, चाहे यूक्रेन और रूस का हो या अभी जो इसराइल और लेबनान के बीच में हो रहा है। तो लेबनान और इसराइल की बात तो कर नहीं रहे हैं, क्योंकि अब जिस तरीके से आज भी हिजबुल्लाह ने इस स्थिति में, जबकि लेबनान को बेरूत को ध्वस्त कर दिया है इसराइल ने, और वो प्रचार कर रहा है कि सब बर्बाद कर दिया हमने, आज उन्होंने 5 या 10 रॉकेट दागे हैं, जिसमें से 2 रॉकेट बिल्कुल करेक्ट गिरे हैं, 5 रॉकेट। तो हिजबुल्लाह की अभी हिम्मत गई नहीं है। ये सच्चाई हमारे टेलीविजन चैनल हमारे देश के लोगों को नहीं बता रहे हैं।
लेकिन न बताने से सच्चाई तो नहीं छिपती है। इजराइल के अंदर अगर हिजबुल्लाह का रॉकेट नेतन्याहू के घर पे गिरता है और नेतन्याहू का घर ध्वस्त हो जाता है और उसी इलाके में और रॉकेट गिरते हैं जहां पर इजराइल के सबसे धनी मानी और सत्ताधीश रहते हैं, तो ये कोई छोटी चीज़ तो है नहीं। हम लोग न कहें न बताएं हमारे टेलीविजन चैनल पर, लोगों को तो पता है, दुनिया में सच्चाई तो यही है। इसलिए अभी जो आपने बीच में बात कही कि ये जो गले मिलना है, इस गले मिलने की सच्चाई और उसके पीछे की सच्चाई दो अलग अलग है। तो विनीता, आपके मुंह से एक बहुत बड़ी बात निकली है और मैं इसको अंडरलाइन करता हूं कि इस सारी चीज के पीछे जो चीन में हमने एक तरीके से जब प्रचार किया जा रहा है, मैं एक चीज अगर आप अनुमति दें तो और भी कह दूं, फिर आप सवाल पूछिएगा अगर पूछना चाहें। आज सुबह से मैं टेलीविजन चैनल देख रहा हूं, मैं जितने भी रक्षा विशेषज्ञों को सुन रहा हूं या जितने जो हमारे पूर्व विदेश सचिव हैं उनकी बात सुन रहा हूं, उनमें से ज्यादातर का ये मानना है कि ये बहुत जल्दी अपने पीठ ठोकने जैसा है, चीन कभी कुछ ऐसा नहीं कर सकता।
जी सर।
और उन्होंने कहा कि चीन ने जिस तरीके से अपने यहाँ परमानेंट स्ट्रक्चर बना रखा है, जिस तरह के हवाई अड्डे बना रखे हैं, जिसका हम कल जिक्र कर चुके हैं, <coughs> वो सारी चीज अब हिंदुस्तान ने भी अपने यहाँ कर ली है। तो अगर चीन को हमको कहना है कि वो उसको खत्म करें तो हमको भी खत्म करनी पड़ेगी। तो उन्होंने कहा कि इसमें कोई भी ऐसी चीज नहीं है और चीन हमारे लिए, आज सुशांत सरीन ने एक बड़ा वाक्य कहा जिसको सुन करके मुझे लगा कि ये आदमी सचमुच विदेशी मामलों का ईमानदार जानकार है। उन्होंने कहा कि चीन हमारे पास एक टुकड़ा फेंकता है। अब टुकड़ा किसके आगे फेंका जाता है, आप उस जानवर का नाम जानते हैं। तो उन्होंने कहा कि चीन ने हमारे सामने एक टुकड़ा फेंका है और उन टुकड़े को लेकर के एक शोर मचाने लगते हैं कि वाह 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 वाह, देखो हमारे पास ये आ गया। चीन वो टुकड़ा आपके लिए इसलिए फेंकता है कि वो आपको 10 लातें और लगा सके। सुशांत सरीन जी का आज मैंने ये वक्तव्य सुना। मेरा सिर्फ ये कहना है कि ये सुशांत सरीन जैसे लोग जो बात कह रहे हैं उसमें सच्चाई है। हमें चीन के सवाल को लेकर के जो हमारे यहाँ जो तस्वीर बनाने की कोशिश हो रही है, वो तस्वीर वैसी नहीं है जैसी दिखाई जा रही है। तस्वीर अभी कल मैंने आपसे कहा कि वो वहाँ के भारतीय जनता पार्टी के नेता लद्दाख के, वो अभी भी यही कह रहे हैं। आज भी मुझे किसी ने कहा कि वो अपने वक्तव्य से पीछे नहीं हटे हैं और वहाँ की भारतीय जनता पार्टी, वहाँ का राज्यपाल तो कुछ बोल नहीं रहा है, हम लोगों के मित्र ही हैं सिन्हा जी, मनोज सिन्हा जी, वो तो कुछ बोलेंगे नहीं, कैसे बोलेंगे। लेकिन कुल मिलाकर के जिस तरीके का माहौल चीन की सीमा पे बना है और जो प्रचार हो रहा है उस सच्चाई में बहुत फर्क है। और मैं अभी भी आपसे ये दोहराता हूँ कि हम लोगों ने शायद रात में या सवेरे बात की थी, हमने ये कहा था कि शायद कुछ और बड़ा चीन को देने की ये भूमिका बनाई जा रही है। तारीफ हम अपनी करते हैं, और वही बयान आज एक शायद टेलीग्राफ में एक छापा है कि न कोई आया है, न कोई आएगा, न कुछ हुआ है, और हमारे लोग मर रहे थे वहाँ गलवान वगैरह में।
जी सर।
वही टाइम था गलवान का, और उसके बाद सारी चीज़ें वहाँ उनके कब्जे में चली गई। कॉलोनियाँ, कल आपने जिक्र किया कि कॉलोनियाँ वहाँ बन गई, परमानेंट स्ट्रक्चर बन गया, नासा की तस्वीरें आ रही हैं। ये क्या बताती हैं? ये बताती हैं कि अगर सचमुच देश के लोगों के सामने अपनी देशभक्ति साबित करनी है तो इस सरकार को, चाहे वो रक्षा मंत्री हों या प्रधानमंत्री हों, इनको चाहिए कि वो चीन से सख्त भाषा में बात करें और उस चीज को इस तरीके से बात करें कि विदेशी प्रेस भी उसको सच माने। हालांकि विदेशी प्रेस के बारे में तो अब हमारा मीडिया ये कहने लगा है कि वो तो मोदी जी के खिलाफ है। अब मोदी जी के खिलाफ सब हो गए, विदेश पांचों सरकारें हो गई, सारी विदेश की सरकारें, मीडिया भी खिलाफ हो गया, इंटेलिजेंस भी खिलाफ हो गया, और हम विश्वगुरु हैं, और हम अभी जब जाते हैं तो लोग प्रफुल्लित हो जाते हैं। तो ये दो कॉन्ट्राडिक्टरी चीजें आती हैं। अब अफसोस की बात यह है कि हम वो चरण वंदना नहीं कर सकते, चारण नहीं बन सकते, जो सच्चाई है उसी को लोगों के सामने रख सकते हैं। अब ये लोगों का सोचना है, लोगों की जानकारी है, लोगों का विवेक है कि वो उसे कितना सही मानता है, कितना गलत मानता है। लेकिन मैं जो कह रहा हूँ, मैं इसके ऊपर पूरी तौर पर कायम हूँ कि ये चीन का मसला आगे जाकर के हमारे लिए बहुत दुखदाई होने वाला।
तो मतलब सर चीन के चाल में फंस रहे हैं मोदी जी, निकल नहीं रहे हैं। इस पूरी बात से मुझे ये समझ में आ रही है तस्वीर, जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग दिख रही है, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं, वो फंसाने का एक बड़ा जाल है। और मोदी जी की कूटनीति क्योंकि कमजोर है इसलिए बड़ी आसानी से उसमें फंसते जा रहे हैं, क्योंकि महाराष्ट्र में चुनाव भी है, चुनाव से पहले उनको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इमेज बिल्डिंग करनी है, उसमें पुतिन के गले लगना हो या फिर चीन के साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हो, क्योंकि पिछली दो बार से अच्छे खासी बड़ी फजीहत हो चुकी है जब से नासा से तस्वीरें आ रही है। तो यानी कि कुल मिलाकर के अब हम चीन की चाल में फंस रहे हैं सर, संक्षिप्त में।
मैं आपकी बात से सहमत हूँ। हम चीन की चाल में या तो फंस रहे हैं या हम चीन की चाल समझ नहीं पा रहे हैं। क्योंकि जब आदमी हमारे यहाँ एक कहावत है गांव में, अपने यहाँ जो कहावतें बनी है ना विनीता जी, ये हजारों साल के अनुभव से बनी है, हजारों साल के अनुभव से।
जी सर।
अब रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, हजारों साल की है कि जुड़े से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। आप सोचिए, जितनी भी कहावतें हैं, चाहे कबीर ने कही हो, चाहे रहीम ने कही हो या सामान्य है, उनके पीछे बहुत बड़ा अर्थ होता है। एक कहावत है अपना, सावन का अंधे को हमेशा हरा ही हरा सूझता है। तो हम इस तरीके के अंधे हैं कि हमें हर जगह हम जो सोचते हैं वो हम सोचते हैं कि दुनिया वैसी ही है, तो ऐसा नहीं है।
जी,
हम मान लें कि ऐसा होने वाला है, वैसा नहीं होता। अब मैं आपको बताऊं, अब बाकी हमारे पास, अब मैं एक खबर आपको दे रहा हूं आज, मुझे पता नहीं कितनी सही है।
मतलब हमें हर तरफ मोदी जी की ब्रांडिंग ही दिख रही है।
मेरे पास आज खबर आई है कि प्रधानमंत्री मोदी जी अचानक पाकिस्तान जाने का भी इरादा बना चुके हैं, अगली 18, 19, 20 तारीख के आसपास अगर जाते हैं।
इतनी जल्दी सर? एस जयशंकर तो अभी विदेश मंत्री तो गए।
जी जी जी, मैं आपको बता रहा हूँ 18, 19, 20, मैं 3 तारीखें दे रहा हूँ आपको अगली। इनमें प्रधानमंत्री मोदी जी अचानक पाकिस्तान जा सकते हैं और मेरी खबर के हिसाब से पाकिस्तान सरकार इसकी तैयारी भी कर रही है। तो मोदी जी एक तरफ दुनिया के पैमाने पर चीन के साथ कुछ लेके या जिस भी तरीके से हो या दे के एक सीमा समझौता सुलझाना चाहते हैं या उस टेंशन को ख़त्म करना चाहते हैं। मैं पॉजिटिवली कह रहा हूँ। उसी तरीके से वो पाकिस्तान के साथ भी जाकर के कुछ ऐसा करना चाहते हैं जिससे विश्व में उनको शांति के लिए प्रयास करने वाला एक मसीहा के रूप में जाना जाए और वो शांति के लिए विश्व के नोबेल प्राइज के हकदार हो सकें। और मोदी जी को संयुक्त राष्ट्र संघ अपना अगर महासचिव चुन ले तो इससे बढ़िया कोई बात नहीं होगी। जो भी लोग शायद कर रहे हैं उनके मन में ये होगा कि वो हम इस तरीके से मोदी जी को हम विश्व का एक ऐसा नेता बना देंगे जिस नेता ने युद्ध भी किया, युद्ध के लिए भी सब कुछ किया, शांति के लिए भी सब कुछ किया। युद्ध तो हमने एक ही किया है कि हमने एक स्ट्राइक की, सर्जिकल स्ट्राइक की, जिसको हमने माना कि हमने दुनिया में बहुत बड़ा काम कर लिया।
बालाकोट स्ट्राइक।
हालांकि हमने एक सेनाध्यक्ष से पूछा, भारत के सेनाध्यक्ष से मैंने पूछा, उन्होंने कहा इस तरीके के हमने तो पचासों स्ट्राइक की है लेकिन हमने कभी प्रचार नहीं किया। उनका कहना है सर्जिकल स्ट्राइक हमने पचासों की हैं और हमने पाकिस्तान के भीतर जाकर के उन कैंपों को तोड़ा है, ख़त्म किया है, जो भारत के खिलाफ हमको लगता था कि आगे जाके हमारे लिए गले की हड्डी बनेंगे। अब ये सेनाध्यक्ष ने मुझे कहा है, तो अगर कोई इसको चैलेंज करेगा तो मैं सेनाध्यक्ष का नाम ले सकता हूँ, लेकिन जब कोई चैलेंज करेगा तब। लेकिन ये उन्होंने मुझे कहा कि लेकिन हमने कभी प्रचार नहीं किया जैसे इसका बालाकोट स्ट्राइक का प्रचार हुआ। हम तो हम ये बता रहे हैं उनका कि सेना ये करती रहती है और सेना की जो फायरिंग होती है बॉर्डर पर, ये मनोरंजन होता है।
जी
मोनोटोनस हो जाए कोई, और तो कोई टीवी चैनल होते नहीं है, तो मोनोटोनस जब मोनोटोनी छा जाती है तो हम दोनों एक दूसरे के ऊपर गोलियां चला लेते हैं। वो पाकिस्तानी भी होते हैं, हम भी होते हैं, इसमें कोई मरता नहीं, लेकिन गोलियां थोड़ी सी चल जाती हैं तो वो जो शांति है वहाँ की कब्रिस्तान वाली, वो भंग हो जाती है। मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि चीन के साथ और पाकिस्तान के साथ अगर मोदी जी सचमुच कुछ समझौता करने के मूड में है तो इसका स्वागत होना चाहिए, लेकिन अगर सचमुच समझौता करने के मूड में है तो, और फिर देश में भी वो, इसमें कोई दो राय नहीं कि तब उनकी तस्वीर देश में बहुत बड़ी होगी।
जी
हमारे जितने राष्ट्रनायक हुए हैं अब तक, जवाहरलाल जी से लेके इंदिरा गांधी तक या वीपी सिंह, चंद्रशेखर तक लेकर के अभी तक अटल जी तक, तो उन सबसे मोदी जी बहुत बड़े हो जाएंगे अगर वो पाकिस्तान और चीन के साथ जाकर के कुछ लेके देके भी समझौता कर लेते हैं, ये टेंशन खत्म होता है तो दोनों देश, हिंदुस्तान खासकर, विकास के रास्ते पे चलेगा। जितना पैसा हम सेना के ऊपर लगा रहे हैं या पाकिस्तान लगा रहा है या चीन लगा रहा है, कम से कम ये पैसा सेना के ऊपर न लग करके ये लोगों के विकास के ऊपर लगेगा। पैसा तो उतना ही है, चाहे सेना पे खर्च कर दो चाहे विकास पे खर्च कर दो। अगर मोदी जी करते हैं तो मैं इसका स्वागत करूंगा, बशर्ते इसके पीछे कोई और उद्देश्य न हो। आपने क्या कहा, गले मिलना, तो ये सचमुच गले मिलना है या ये किसी और चीज के लिए है, तो वो हमको नहीं पता आज, वो भविष्य में जाके क्लियर हो।
जी जी सर, बिल्कुल सही बात है कि मोदी जी की ब्रांडिंग से ज्यादा जरूरी इस देश की सुरक्षा है। अगर वो सही मायने में सुरक्षित चल रही है और सही फैसले हैं तो गले मिलने का मतलब समझ आता है, वरना ये सिर्फ महज एक ब्रांडिंग है, पिक्चर क्लिकिंग है, इससे ज्यादा कुछ नहीं। Thank you so much sir for sharing your thoughts. Thank you so much.
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.